किसान भाइयों, बात करते हैं आज आलू मंडी के ताज़ा भाव के बारे में। जैसे कि किसान साथियों, आज आपको पता है 12 मार्च 2021 हो चुका है और 12 मार्च 2021 को फर्रुखाबाद, कानपुर, छिबरामऊ, नवीगंज, इलाहाबाद, बनारस जैसी बड़ी से बड़ी मंडियों का जो माहौल है वो किसान साथियों क्या देखने को मिला है। तो चलिए किसान साथियों, इस वीडियो में आपको सभी मंडियों की ताज़ा अपडेट के बाद अवगत कराएंगे। चलिए किसान साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अनुरोध है आपसे, अगर आपने हमारे ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर पहुंच जाएगा। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं इलाहाबाद मंडी के बारे में। यहाँ पर किसान साथियों आलू क्विंटल के हिसाब से दिखता है और जो मीडियम माल है वो पाँच सौ रुपये से लेकर सात सौ रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से, और जो सुपर क्वालिटी का माल है वो सात सौ रुपये से लेकर आठ सौ रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। अगर छिबरामऊ मंडी की बात करें तो यहाँ पर पैकेट के हिसाब से खरीदारी होती है। दो सौ तीन सौ पच्चीस रुपये से लेकर तीन सौ पचास रुपये सफ़ेद वाला और तीन सौ पचास रुपये से लेकर चार सौ रुपये लाल वाला पैकेट बिका हुआ है। वहीं पर हाईलैंड वा, हाईलैंड वाला जो आलू है चार सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये, चिप्स होना आलू है तीन सौ पचास रुपये से लेकर चार सौ रुपये प्रत्येक पैकेट के हिसाब से देखने को मिला है। अब किसान साथियों बात करते हैं बनारस मंडी के बारे में। बनारस मंडी में जो आज आलू है वो छः सौ रुपये से लेकर सात सौ पचास रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। वहीं पर किसान साथियों अगर कानपुर मंडी की बात करें तो यहाँ पर सैंतीस सत्तानवे आलू दो सौ किसान साथियों दो सौ पचास रुपये से लेकर दो सौ नब्बे चालीस किलो के मन के हिसाब से, और हाइब्रिड आलू दो सौ बीस रुपये से लेकर दो सौ पचास रुपये के हिसाब से देखने को मिला है। और सिंदूरी आलू दो सौ सत्तर रुपये से लेकर तीन सौ रुपये चालीस किलो मन के हिसाब से, हाईलैंड आलू तीन सौ रुपये से लेकर तीन सौ बीस रुपये प्रत्येक चालीस किलो के मन के हिसाब से देखने को मिला है। किसान साथियों अगर बात करें फर्रुखाबाद मंडी के बारे में तो फर्रुखाबाद मंडी में किसान साथियों जो सैंतीस सत्तानवे आलू है छः सौ इकसठ रुपये से लेकर सात सौ इक्कीस रुपये के हिसाब से बिका हुआ है। हाईलैंड आलू किसान साथियों सात सौ रुपये से लेकर आठ सौ पचास रुपये प्रत्येक क्विंटल के हिसाब से बिका हुआ है। ख्याति आलू छः सौ रुपये से लेकर छः सौ इक्यावन, कंचन कुफरी आलू सात सौ ग्यारह रुपये के हिसाब से देखने को मिला है।